जय माता रानी दोस्तों, आप सभी को आने वाले नवरात्रों की ढेरों शुभकामनाएं। माता रानी की कृपा आप पर और हम पर और हमारे इस यूट्यूब परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। इसी आशा के साथ में हम आज का ये वीडियो लेकर के आए हैं। आज हम बात करने वाले हैं नवरात्रि पूजन में हमें किस किस सामग्री की आवश्यकता होती है। देखिए, यहाँ पर मैंने अधिकतम सामग्री आपको दिखाई है। इसमें से कोई भी सामग्री यदि आपको नहीं मिलती है तो कोई बात नहीं, बिना उस सामग्री के भी आप अपना पूजन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक लिस्ट बनाई है, कैटेगरी वाइज इसमें डिवाइड किया है। आप इसको नोट करके पहले ही रख लें और व्यवस्था पहले से ही कर लें, ताकि हमें जब नवरात्रि स्टार्ट होंगे तो हमें किसी भी प्रकार की कोई हड़बड़ी ना हो और बहुत ही ईजीली और बहुत ही सुविधाजनक हम अपने नवरात्रों को संपूर्ण कर पाएँ। तो इसे नोट करके रख लीजिए, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट ले करके भी सामग्री की व्यवस्था कर सकते हैं। तो देखिए, माता के पूजन में, क्योंकि नवरात्र का जो पूजन होता है एक बहुत बड़ा पूजन माना जाता है, इसमें नौ दिन के लिए माता की चौकी लगाई जाती है। इसके लिए हमें चौकी चाहिए, चौकी या फिर आप पटा ले सकते हैं, जो पटड़ा होता है वो ले सकते हैं। अगर आप छोटी चौकी की स्थापना करें तो एक चौकी हमें चाहिएगी, और अगर आप षोडश मातृकाएँ, नवग्रह और आप कलश की स्थापना कर रहे हैं और ज्वारे भी उगा रहे हैं तो आपको दो से तीन चौकियों की आवश्यकता होगी। बाकी चौकी का साइज़ है, अगर बड़ी चौकी है तो एक भी काफ़ी रहेगी। चौकी के ऊपर बिछाने के लिए लाल वस्त्र हमें चाहिए, सूती या फिर रेशमी वस्त्र कोई भी ले सकते हैं आप, कोरा भी ले सकते हैं, सवा मीटर के करीब वो वस्त्र लगता है यदि आप कोरा ले रहे हैं आप। और अगर आपके पास पहले से पूजा का कोई वस्त्र रखा है जिसे आप चौकी के ऊपर बिछाते हैं तो वो भी ले सकते हैं। माता को लाल रंग बहुत ही प्रिय है तो लाल रंग का वस्त्र आप ले लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके पास पीला है तो ले सकते हैं, बट लाल रंग का बहुत ही ज़्यादा विशेष होता है। माता की हमें फ़ोटो चाहिए या फिर प्रतिमा चाहिए, जो भी आपकी पूजा में हो फोटो प्रतिमा उसे आप रख लें। और साथ में गणेश जी हमें चाहिए, गणेश जी की फ़ोटो हो या फिर प्रतिमा हो, मूर्ति हो। अगर नहीं है तो आप सुपारी से भी गणेश जी का निर्माण कर सकते हैं। साथ में देखिए, अगर आप अपनी पूजा को थोड़ा विस्तृत रूप देना चाहते हैं तो नवग्रह की भी स्थापना की जाती है। नवग्रह और षोडश मातृका दोनों की स्थापना की जाती है। नवग्रह यंत्र आता है धातु का बना हुआ, फोटो भी आता है, उसे भी आप पूजा में रख सकते हैं। नहीं तो आप चावल की नौ ढेरियाँ लगाकर उनके ऊपर नौ सुपारी लगा करके आप नवग्रह यंत्र, नवग्रह की भी स्थापना कर सकते हैं। षोडश मातृकाएँ भी सेम इसी प्रकार से बनाई जाती हैं और ये दोनों ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहें तो इनकी स्थापना करें, नहीं तो नहीं करें। सोलह चावल की ढेरियाँ लगा करके उनके ऊपर सोलह सुपारी रखी जाती हैं या फिर सोलह हल्दी की गांठें रखी जाती हैं। तो ये षोडश मातृकाओं का निर्माण किया जाता है। इसी के साथ में लाल चुनरी हमें चाहिए, एक तो माता को अर्पित करने के लिए चाहिए, दूसरी नारियल के ऊपर जो कलश का नारियल लगा उसके ऊपर लपेटने के लिए भी हमें चाहिए। तो दो हमें लाल चुनरी चाहिए, माता को अर्पित करने के लिए थोड़ी बड़ी ले सकते हैं और नारियल की थोड़ी छोटी ले सकते हैं। अगर आप सिर्फ एक चुनरी ले रहे हैं तो नारियल के ऊपर कोई भी लाल वस्त्र या फिर कलावा भी लपेट सकते हैं। साथ में देखिए, जब प्रथम दिन स्थापना की जाएगी माता की, तो अगर आपका विग्रह है, मूर्ति है, तो आप उसे पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत पंचामृत में दूध, दही, शक्कर, शहद मिला करके इस प्रकार से स्नान कराएं पहले दिन एक बारी। रोज़ स्नान कराना आवश्यक नहीं होता, रोज़ तो हम छींटा दे देते हैं जल का। और अगर आपके पास देखिए तस्वीर है तो आप उसे गंगा जल से साफ़ कर लें। पहले दिन स्नान कराया जाता है विशेष, आप चाहें तो कच्चे दूध से भी करा सकते हैं, गंधोदक स्नान भी करा सकते हैं, यानी कि जल के अंदर चंदन डाल करके गंधोदक स्नान कराया जाता है। तो अगर तस्वीर है तो ऐसे ही साफ़ कर लें, नहीं तो मूर्ति है तो स्थापना से पहले पंचामृत से या फिर विशेष स्नान अवश्य रूप से कराएं। डेली कराना नहीं होता है, अगले दिन से हम जल का छींटा देकर के भाव स्नान करा देते हैं। उसकी, उसी के साथ में माता को अर्पित करने के लिए हमें श्रृंगार की सामग्री की आवश्यकता होती है। आप चाहें तो सोलह श्रृंगार की सामग्री अर्पित कर सकते हैं, कम करना चाहते हैं अपने सामर्थ्य के अनुसार करें, सात भी कर सकते हैं, पाँच भी कर सकते हैं, नहीं तो कम से कम एक सिंदूर की डिब्बी तो माता को ज़रूर अर्पित करें। अब ये जो श्रृंगार की सामग्री चाहे तो प्रथम नवरात्रि में कर सकते हैं या फिर नवरात्रों में नौ दिन में आप किसी भी दिन ये श्रृंगार की सामग्री अर्पित कर सकते हैं। आप पहले से ही इसे ला करके रख लीजिएगा, पहले दिन भी कर सकते हैं या फिर आप अष्टमी या नवमी के दिन भी अर्पित कर सकते हैं। और इसी के साथ में देखिए बिना कलश स्थापना के भी पूजन हो जाता है, लेकिन अगर आप कलश की स्थापना कर रहे हैं, कलश यानी कि घट स्थापना कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें क्या क्या सामग्री लगेगी। तो यहाँ पर हमें एक कलश चाहिए। कलश आप कैसा लेंगे, मिट्टी का ले सकते हैं, किसी भी धातु का ले सकते हैं। कोशिश करके प्लास्टिक का या फिर स्टील का कलश ना लें, लेकिन देखिए कई बार मजबूरी होती है, हम बाहर विदेश में रह रहे होते हैं, हमारे पास नहीं होता है, तो आप कलश की स्थापना स्टील से कर सकते हैं, बट मिट्टी का और धातु का, जैसे कि पीतल, तांबा या कांसे का जो कलश होता है ना, वो ही बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। साथ में कलश में डालने के लिए हमें जल चाहिएगा, शुद्ध जल ले लेंगे और इसी के साथ में थोड़ा सा गंगा जल भी हमें चाहिएगा पूजा में। और कलश के अंदर भी हम गंगा जल डालेंगे। और कलश के अंदर लगाने के लिए आम के या फिर अशोक के पत्ते लेंगे। आप चाहें तो पान के भी लगा सकते हैं, लेकिन क्योंकि नौ दिन के लिए कलश की स्थापना होती है तो आम के पत्ते सबसे ज़्यादा सही रहते हैं, वो सूखते नहीं हैं जल्दी से। और यहाँ पर हम पाँच, सात, ग्यारह कोई भी हम ऑड नंबर में इनकी संख्या ले सकते हैं। कलश के अंदर डालने के लिए एक हमें लौंग चाहिए, एक इलायची, एक सिक्का और एक हमें सुपारी चाहिए, एक हल्दी की गांठ चाहिए। साथ में इसी के साथ में आप चाहें तो अक्षत अक्षत पुष्प और सर्व औषधि भी इसमें डाल सकते हैं, थोड़ा सा इत्र भी डाल सकते हैं। और कलश के ऊपर रखने के लिए हमें एक नारियल चाहिए और चाहे तो आप एक नारियल और ले सकते हैं, इसे भोग प्रसाद के रूप में माता को अर्पित भी कर सकते हैं। और ये जो नारियल हमें लेना है ये पानी वाला, जटा वाला नारियल हमें लेना होता है। कलश के ऊपर रखने के लिए एक पूर्ण पात्र, यानी कि कोई भी प्लेट प्लेट लेकर के उसके अंदर आप थोड़े से अक्षत रख देते हैं तो उसे पूर्ण पात्र बोलते हैं, वो हमें एक चाहिएगा। और इसके साथ में अक्षत, देखिए चावलों का प्रयोग इसमें बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि षोडश मातृकाएँ भी बनानी होती हैं, नवग्रह बनाना होता है, कलश के नीचे अष्टदल कमल बनाना होता है और जो हम अखंड ज्योत यदि हम जलाते हैं तो भी हमें चाहिए। पूजा में भी अक्षत की आवश्यकता होती है। अक्षत यानी कि साबुत चावल पंसारी के यहाँ बहुत ही ईजीली मिल जाते हैं, आप चाहें तो उनसे बोलेंगे कि हमें साबुत पूजा वाले चावल चाहिए तो वो दे देते हैं। और आप चाहें तो देखिए अगर कलश की स्थापना कर रहे हैं तो कलरफुल तरह तरह के रंग से रंग करके भी अष्टदल कमल बना सकते हैं, या फिर सिंपल सफ़ेद चावल होते हैं उनके ऊपर थोड़ा सा हल्दी कुमकुम डाल करके भी आप अष्टदल कमल बना करके भी अपना कलश की स्थापना कर सकते हैं। तो चावल आप आधा किलो या एक किलो के करीब ले लें क्योंकि बहुत सारे चावल लगते हैं इस पूजा में। और साथ में यदि आप ज्वारे उगा रहे हैं देखिए ऑप्शनल होता है, यदि आप उगाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या सामग्री चाहिएगी। जौ चाहिए सौ ग्राम के करीब। आप जौ भी ले सकते हैं, कहीं पर गेहूं भी उगाए जाते हैं, कहीं पर दोनों को मिक्स करके भी उगाया जाता है। और किसी के यहाँ पर सप्त धान, सात प्रकार के जो धान होते हैं ना, उनको भी मिक्स करके उगाया जाता है। और इसी के साथ में देखिए जब आप इनको उगाएंगे तो उससे एक दो दिन पहले आप इनको भिगो करके रख दें, तो इससे हमारी जो जयंती है, जौ, जो जौ हैं वो बहुत ही अच्छे उगते हैं। माता रानी के दर्शन बहुत ही अच्छे होते हैं, हरे भरे हमारे ज्वारे रहते हैं। और जौ उगाने के लिए हमें एक पात्र चाहिए। मिट्टी का पात्र बहुत ही अच्छा रहता है, तो मिट्टी के जो कुंडे आते हैं उनको आप ले सकते हैं। और साथ में चाहे तो देखिए किसी धातु का भी ले सकते हैं, परंतु मिट्टी का ही सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है जौ उगाने के लिए, क्योंकि ये ठंडा रहता है, अच्छा रहता है। और देखिए मिट्टी हमें कैसी चाहिए, शुद्ध मिट्टी हमें लेनी है, स्वच्छ मिट्टी लेनी है। किसी भी पार्क से ले सकते हैं, ऐसी जगह से ना लें जहाँ पर गंदगी आदि हो, कूड़े के ढेर के पास से या फिर जैसे नाले के पास से ना लें, किसी खेत क्यार जो भी अच्छी मिट्टी हो वो हमें मिट्टी लेनी है। और यहाँ पर देखिए यदि आप अखंड ज्योत अखंड ज्योत आप प्रज्वलित कर रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या सामग्री चाहिए, क्योंकि अखंड ज्योत हर कोई प्रज्वलित नहीं करता है, लेकिन जो कर रहे हैं उनके लिए सामग्री है। एक बड़ा हमें दीपक चाहिए। ये दीपक आप धातु का ले सकते हैं, वैसे विशेष रूप से धातु का ही लें, मिट्टी का भी ले सकते हैं। बड़ा सा दीपक होना चाहिए जिसमें हमारा अगर हम घी डालें तो पाँच छः घंटे आराम से चल जाए वो घी। और हमें बड़ी लंबी बाती चाहिए। ये बाती देखिए मार्केट में भी मिली मिलती बड़ी आती है, सवा हाथ के करीब ये बाती बनाई जाती है। रुई की भी ले सकते हैं, नहीं तो लाल कलावे से भी ये बाती बना सकते हैं। लाल कलावे से माता रानी के पूजन में जो हम बाती बनाते हैं ना, तो उसका बहुत ही महत्व रहता है। तो अखंड ज्योत के लिए हमें ये सब चाहिए। और यहाँ पर देखिए ज्योत जलाने के लिए हमें देसी घी चाहिए। आप चाहे तो गाय का शुद्ध देसी घी मिल जाता है तो उससे आप ज्योत जला सकते हैं, नहीं तो आप तिल का तेल भी प्रयोग कर सकते हैं। अब ये कितना लगता है, करीब करीब देखिए हमारी लौ किस तरीके से जल रही है। यदि हम बहुत ही मंदी सी जोत जला रहे हैं तो एक लीटर घी में हमारा काम चल जाता है, घी तेल में। और अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा लंबी जोत जला रहे हैं तो उसमें हमें डेढ़ लीटर के करीब लगेगा। बाकी देखिए घी का जो प्रयोग है वो हवन में भी होगा, ग्यारही में भी होगा, और जो हम आरती करेंगे उसमें भी होगा। तो इसलिए आपको करीब करीब एक डेढ़ लीटर के करीब घी अवश्य रूप से, या तेल एक लीटर तेल ले आइएगा, और बाकी आधा किलो के करीब घी आपको अलग से रखना पड़ेगा इस पूजा में, क्योंकि जो हम हवन करेंगे उसमें घी का प्रयोग होगा। यदि आप जो तिल के तेल की भी जला रहे हैं, तिल का तेल हमें एक लीटर तो लाना ही है, इसके अलावा घी भी हमें चाहिएगा। अष्टदल कमल के लिए जो चावल जैसे कि मैंने पहले बताए हैं वो हमें चाहिए, कलरफुल ले लें या फिर सिंपल ले लें, वो तो सभी चावल के अंदर ही आ जाएंगे। और इसी के साथ में हो सके तो देखिए जोत का ना केस जैसा आता है एक, और या फिर शीशा का प्रयोग करें ताकि हमारी जो जोत है वो उसमें किसी भी प्रकार का कोई विघ्न ना आए, क्योंकि आजकल देखिए पंखे भी चलने शुरू हो जाते हैं तो जोत हमारी कहीं बुझ ना जाए, इसलिए थोड़ा सा सावधानी के लिए ये आप ला सकते हैं। और पूजन सामग्री हमें क्या क्या चाहिएगी, धूप बत्ती हमें चाहिए, एक पैकेट ले आएंगे। साथ में देखिए अगर आप अखंड जोत नहीं जला रहे हैं तो दीपक, और हमारे यहाँ तो अखंड जोत के साथ साथ में एक दीपक भी ज़रूर जलाया जाता है पूजा में। और दीपक के लिए आप बाती ले लीजिएगा, जैसे भी चाहें वैसी लंबी गोल बाती जैसे चाहें वैसे ले सकते हैं। उन्हें एक साथ ही भिगो करके किसी टिफ़िन में रख लें तो बहुत ईजी हो जाता है। और इसी के साथ में अक्षत, रोली, चंदन, हल्दी, कुमकुम, जो हमारा चौकटा होता है ना, ये ये सारी चीज़ें तो हमें चाहिएंगी। साथ में जनेऊ चाहिए, तीन से चार हमें जनेऊ चाहिएंगे, जैसे कि गणेश जी के लिए, अगर नवग्रह की स्थापना कर रहे हैं तो उनके लिए, और साथ में कलश के लिए भी हमें जनेऊ चाहिए। और यहाँ पर देखिए, अगर जनेऊ आपके पास नहीं है तो कच्चा सूत भी आप सात बार लपेट करके अर्पित कर सकते हैं। और ये एक ही दिन अर्पित करना है हमें जनेऊ, रोज़ रोज़ हमें जनेऊ अर्पित नहीं करना है। पहले दिन ही हम पहले दिन और लास्ट के दिन, नवरात्रों में हो या कोई भी पूजन हो, पहले और लास्ट के दिन विशेष पूजन किया जाता है, तो पहले दिन ही ये चीज़ें अर्पित की जाएंगी, डेली अर्पित नहीं करी जाएंगी। कलावा या मौली एक पैकेट ले लेंगे, जिसे हम रक्षा सूत्र भी कहते हैं। ये देखिए, बाती बनाने के लिए भी चाहिए, वस्त्र रूपी अर्पित करने के लिए भी चाहिए। और हमारे यहाँ पर डेली वस्त्र रूपी कलावा कलावा भी अर्पित नहीं किया जाता है, बस पहले दिन ही अर्पित किया जाता है, अगले दिन से नहीं करते हैं, बस ऐसे ही छींटा दे करके पूजन कर लेते हैं। शहद चाहिए, भोग प्रसाद के रूप में भी अर्पित करने के लिए चाहिए, और पंचामृत बनाएंगे उसके लिए भी हमें शहद की आवश्यकता होगी। इत्र, और इत्र की देखिए हर पूजा में आवश्यकता होती है, इत्र हमें चाहिए। खड़ी हल्दी, खड़ी हल्दी की जो संख्या है वो आपके ऊपर है, जैसे कि आप षोडश मातृका बना रहे हैं तो हमें सोलह गांठें तो उसके लिए ही चाहिए, और साथ में चार पांच गांठें और ले लीजिएगा, कलश स्थापना के लिए भी हमें चाहिएगी। लौंग, देखिए इस पूजा में लौंग का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है, तो करीब करीब आप पच्चीस ग्राम के करीब लौंग ले लें। लौंग हमें जो लेनी है बिल्कुल साबुत लेनी है, टूटी फूटी लौंग हमें नहीं लेनी है। लौंग के जोड़े भी चढ़ाए जाते हैं और भोग भी लगाया जाता है लौंग बताशे का माँ को। इलायची, इलायची हमें काफ़ी सारी लगेंगी, इसमें आप ग्यारह पंद्रह दाने के करीब जो हरी इलायची होती है वो आप ले लें। कमल गट्टे दस ग्यारह ले लें। और कपूर, कपूर का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है इस पूजन में, हवन में भी हमें चाहिए। कपूर से हम आरती भी करेंगे तो पचास ग्राम के करीब आप कपूर ले लें, या फिर जो डब्बी आती है ना वो आप ले सकते हैं। पान ग्यारह, देखिए पान जो है वो आप ला करके फ्रिज में रख लीजिएगा। ये जैसे चार पांच पान ले आए और फिर ले आए दोबारा, दो बार लाने पड़ेंगे आपको, एकदम ठीक रहते हैं, इनको रख सकते हैं आप। और सुपारी, सुपारी की संख्या जो है वो भी हमारी, जैसे हम मान लीजिए षोडश मातृकाएँ बना रहे हैं और नवग्रह नवग्रह बना रहे हैं तो उसके ऊपर डिपेंड करती है, तो बीस पच्चीस हमें सुपारी भी लगेंगी। और साथ में देखिए पुष्प, यानी कि फूल हमें कौन कौन से चाहिए, कोई भी जो भी हमें पुष्प मिल जाते हैं वो हम ले लेंगे, जो भी मौसमी पुष्प आते हैं वो। और लेकिन माता के पूजन में लाल गुड़हल का बहुत ज़्यादा महत्व रहता है, लाल गुड़हल बहुत ही विशेष माना जाता है माँ को अर्पित करना। साथ में आप गुलाब के फूल भी अर्पित कर सकते हैं, फूल माला भी अर्पित कर सकते हैं। तो पहले दिन तो फूल माला देखिए हमें सूखे फूल डेली हटा देने हैं, फूल माला यदि आपने चढ़ाई है तो डेली हमें हटानी है और डेली अर्पित कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो डेली फूल भी अर्पित कर सकते हैं, जो भी आपको उपलब्ध हो जाए वो आप अर्पित करें। दूर्वा गणेश जी को अर्पित करने के लिए चाहिए, कुशा चाहिए हमें पवित्रीकरण आदि करने के लिए। अगर कुशा नहीं है तो आप किसी भी पात्र के अंदर जल लेकर के आप चम्मच से भी आप पवित्रीकरण आदि कर सकते हैं, जल के छींटे दे सकते हैं। और देखिए नवरात्रों में हवन का बहुत महत्व रहता है।
हवन हवन सामग्री हमें क्या क्या चाहिएगी, जिसे हम धूनी भी कहते हैं, अग्यारी भी कहते हैं, उसके लिए हमें एक तो हमें पात्र चाहिए। पात्र कैसा? मिट्टी का ले सकते हैं या फिर किसी धातु का ले सकते हैं, उसके नीचे हम कुछ लगा लेंगे क्योंकि आँच जो होती है वो काफ़ी हो जाती है इसमें। और गाय के गोबर के उपले ले सकते हैं, कंडे ले सकते हैं, आजकल तो ऑनलाइन भी अवेलेबल है, हर जगह अवेलेबल है, या आप चाहें तो बना भी सकते हैं। और आम की लकड़ी हमें चाहिए, अगर आप उपले की से नहीं करें तो आम की लकड़ी ले सकते हैं। और अगर आप बड़ा विशेष हवन कर रहे हैं, नवरात्रों में एक दिन तो हमें ये हवन करना ही चाहिए। जैसे कि बड़ा हवन किया जाता है, अष्टमी को भी किया जाता है, नवमी को भी किया जाता है, डेली भी कर सकते हैं। तो नवग्रह समिधा आती है, पूजा सामग्री शॉप पे मिल जाती है, उसे लेकर के भी आप हवन कर सकते हैं, आम की लकड़ी से भी कर सकते हैं। और सामग्री जैसे किसी भी अच्छे ब्रांड की आप ले सकते हैं, सौ ग्राम के करीब आपको सामग्री लगेगी, या फिर आप चाहें तो घर पर स्वयं भी सामग्री बना सकते हैं। इसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पर है कि घर पर आप सामग्री कैसे बनाएं, उसे आप देख करके सीख सकते हैं। घी तो मैंने आपको पहले बता ही दिया, हवन में भी चाहिएगा तो आधा किलो के करीब घी और एक लीटर के करीब तेल या फिर डेढ़ लीटर घी आपको लगेगा। पूर्णाहुति यदि आप देना चाहते हैं तो जायफल और सुपारी से दे सकते हैं। गूगल और लोबान की धुनी भी की जाती है, गूगल और लोबान की धुनी ज़रूर करें नवरात्रों में, चाहे तो देखिए दोनों समय भी कर सकते हैं, चाहे एक समय तो हमें कम से कम करनी ही चाहिए। जौ, तिल और कमलगट्टे आदि कई प्रकार की विशेष आहुतियाँ भी दी जाती हैं, तो इससे भी आप आहुति दे सकते हैं। लौंग बताशे भी अग्यारी के ऊपर अर्पित किए जाते हैं, इनसे भी हवन किया जाता है, तो लौंग बताशे हम इसमें ले सकते हैं। इसी के साथ में देखिए पतंजलि का, देखिए यहाँ पर मैं किसी भी ब्रांड का प्रचार नहीं कर रही हूँ, पतंजलि का संभरणी कप आता है। यदि आपके पास समय नहीं है धूनी करने का तो पतंजलि का संभरणी कप बहुत ही अच्छा है, मैं इसे स्वयं भी प्रयोग करती हूँ, तो आप इससे भी धूनी दे सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ईजी टू यूज़ ये रहता है। अब यहाँ पर देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, पर सामग्री इतनी सारी है क्योंकि बहुत बड़ा पूजन होता है। अब भोग प्रसाद में देखिए आ, कुछ लोग तो सुबह शाम भोग प्रसाद लगाते हैं, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, चार बारी, दिन में चार बारी भी माता को भोग अर्पित करते हैं। तो भोग में माता को सबसे ज़्यादा प्रिय होता है लौंग बताशे, तो आप लौंग तो मैंने पहले ही आपको बता दी है, उस लौंग में से ले लेंगे। बताशे आपको करीब ढाई सौ ग्राम के करीब या आधा किलो आप ला करके रख सकते हैं। पंचमेवा सौ ग्राम के करीब लगेगी। मिश्री मिठाई जो भी उपलब्ध हो जाए। नवरात्रि के दिन के अनुसार भी विशेष भोग लगाया जाता है, जैसे नव प्रथम नवरात्रि में, दूसरे नवरात्रि में माता के जितने भी नौ रूप है ना, उसके अनुसार भी अलग अलग प्रकार का भोग लगाया जाता है। इससे संबंधित बहुत सारे वीडियो चैनल पे हैं, आप देख सकते हैं कि हर दिन क्या नया भोग लगाया जाता है। साथ में मौसमी फल आप अर्पित कर सकते हैं जो भी आ रहे हैं। अनार बहुत ज़्यादा प्रिय होता है माँ को। इसके बाद में जब हम भोग अर्पित कर लेते हैं, अब ये नहीं है कि डेली हमें इतना सारा ही भोग लगाना है, इसमें से जो भी चीज़ आपको मिल जाती है, साथ लौंग बताशे का तो हमें ज़रूर ही लगाना है, मिश्री का भोग हमें लगाना है। और तांबूल यानी कि पान ज़रूर अर्पित किया जाता है मुख शुद्धिकरण के लिए। पान के अंदर हम क्या रखेंगे, लौंग, इलायची, सुपारी और बताशा या फिर मिश्री रख सकते हैं, गुलकंद भी रख सकते हैं। और या फिर आप बाज़ार से मीठा पान भी ला करके माँ को डेली अर्पित कर सकते हैं मुख शुद्धिकरण के लिए। अब देखिए नवरात्रि के जो नौ दिन होते हैं ना, वो बहुत ही विशेष चमत्कारिक होते हैं। इन नौ दिनों में किया गया जप, तप, दान, उसका हमें हज़ारों गुना फल मिलता है और बहुत ही जल्दी वो हमारी साधना फलित हो जाती है। तो इसलिए इस नौ दिनों में हमें कुछ ना कुछ जाप अवश्य रूप से करना चाहिए, किसी ना किसी धार्मिक ग्रंथ का हमें अध्ययन अवश्य रूप से करना चाहिए, पाठ अवश्य रूप से करना चाहिए। तो आप कोई भी धार्मिक, कोई भी आपके पास ग्रंथ हो उसका आप कर सकते हैं पाठ। तो इसमें देखिए सबसे जो प्रथम आता है वो होता है श्री दुर्गा सप्तशती। इसका पाठ तो हमें ज़रूर ज़रूर करना चाहिए। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप ले आएँ। और नवरात्र की जो कथा की पुस्तक आती है वो भी हमें डेली पढ़नी चाहिए। कथा, नवरात्र कथा की पुस्तक हमें डेली पढ़नी चाहिए। नवदुर्गा के नौ स्वरूपों की कथा, डेली एक स्वरूप की कथा हमें डेली पढ़नी चाहिए, इसकी भी पुस्तक आती है, वो आप ले आइएगा। और दुर्गा चालीसा का हमें डेली पाठ करना चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो दुर्गा चालीसा भी आप ला सकते हैं। इसी के साथ में इन नौ दिनों में श्री रामचरित मानस के नौ दिन के नव दिवस के पारायण का हमें पाठ उसमें करा जाता है, विशेष रूप से किया जाता है। और इसके अलावा आप अन्य कोई भी धार्मिक ग्रंथ पुस्तक का अध्ययन कर सकते हैं। इन नौ दिनों में माता के मंत्रों का भी आप जाप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे संबंधित दुर्गा सप्तशती का पाठ कैसे किया जाता है, नवरात्र कथा की जो कथा का कथा जो है वो क्या है, नवरात्र के नौ स्वरूपों का क्या कथा क्या है, सारी वीडियोस हमारे चैनल पे हैं। सामग्री क्या लगती है, किस प्रकार से पूजा की जाती है, कैसे कलश की स्थापना की जाती है, किस प्रकार से कन्या पूजन किया जाता है, किस प्रकार से हवन किया जाता है, बहुत सारी वीडियोस फ्रेंड्स, करीब करीब हंड्रेड प्लस वो वीडियोस हैं। आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें। एक प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे दे दूंगी, आप उन वीडियोस को ज़रूर चेकआउट करें। हर विषय पर वीडियोस मैंने बना के अपलोड की हुई हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता रानी दोस्तों।